नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आपने देखना शुरू किया है Live Cities. देखिए, जो बातें आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं वह यह है कि इसकी संभावना बलवती होती जा रही है। तो कौन सी संभावना है जो प्रबल होती जा रही है? तो संभावना यह है कि चिराग पासवान जो Hajipur से चुनाव लड़ने जा रहे हैं एनडीए के प्रत्याशी के तौर पर, लोजपा के सर्वे सर्वा तो हैं ही, लोजपा रामविलास के, उनके खिलाफ शायद अब Pashupati Paras मतलब चाचा Pashupati Paras चुनाव न लड़ें। और इसके पीछे वजह, इसके पीछे डेवलपमेंट जो है वह पारिवारिक भी है और राजनैतिक भी है। आपने चाचा और भतीजे के बीच झगड़े को देखा है और इस लड़ाई में टिकट बंटवारे के वक्त, सीट शेयरिंग के वक्त चिराग पासवान ने कैसे जीत हासिल की यह सभी ने देखा। Pashupati Paras किनारे हो गए, किनारे कर दिए गए। उनकी पार्टी लोजपा पारस, जिसे बीजेपी ने लड़ने के लिए एक भी सीट नहीं दी। तो अब स्थितियां कुछ दूसरी हो रही हैं। जब बीजेपी ने किनारे लगाया Pashupati Paras को, तब भी Pashupati Paras कहते रहे कि मैं Hajipur लड़ूंगा, Hajipur चिराग पासवान का थोड़े ना है, Hajipur तो मेरा है। लेकिन इसके बाद जो संभावनाएं या संभावनाओं के द्वार थे वे भी Pashupati Paras के लिए खुले नहीं। इसके बाद परिवार का दबाव बढ़ा, परिवार में कुछ सुलह सपाटे की कोशिशें शुरू हुई और यह कहा जाने लगा कि देखिए चाचा भतीजा को एक हो जाना चाहिए। चाचा भतीजा एक होंगे नहीं होंगे मुझे नहीं पता। देखिए, जब आमने सामने हुए हैं तो चिराग पासवान ने चाचा Pashupati Paras के पांव छुए हैं। चाचा ने भले ही आशीर्वाद देने में कंजूसी की हो और हर वक्त Hajipur के सवाल को लेकर नेवर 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 दोहराया हो, लेकिन अब तो बीजेपी ने ही साफ कर दिया कि Hajipur चिराग पासवान का है। तो देखिए, जब बीजेपी ने किनारा लगाया Pashupati Paras को, तो Pashupati Paras ने कई ठौर ठिकाने तलाशने की कोशिश की। उनके साथ जो सांसद थे, भतीजे प्रिंस राज समेत सभी, उन्होंने भी किनारा पकड़ लिया।
चंदन सिंह सूरजभान सिंह के भाई Pashupati Paras के साथ जाने का दंड भोग लिए। महबूब अली कैसर और बीना देवी, खगड़िया के सांसद महबूब अली कैसर और वैशाली के सांसद बीना देवी ने चिराग पासवान के जाकर सामने जाकर आत्मसमर्पण कर दिया। तो मूलधन Pashupati Paras के पास कुछ बचा नहीं, जो नई पार्टी या यूं कहें कि लोजपा को तोड़ने के वक्त उनके पास आया था। तो Pashupati Paras ने यह कोशिश की कि नीतीश कुमार से बातचीत हो जाए। नीतीश कुमार से बातचीत में भी या नीतीश कुमार से बातचीत होने पर भी कोई समाधान निकलता नहीं दिखा। यह सही है कि जब लोजपा को तोड़ा जा रहा था तो सबसे बड़ी भूमिका जेडीयू की थी। नीतीश कुमार का गुस्सा चिराग पासवान से था। 2020 में चिराग पासवान ने जो किया उसकी सजा नीतीश कुमार चिराग पासवान को देना चाहते थे। परिणाम निकला कि पार्टी टूट गई। बीजेपी ने भी तब साथ दिया, क्योंकि नीतीश कुमार के प्रभाव में बीजेपी तब थी, बीच में हट गई थी, नीतीश कुमार ही हट गए थे, अब फिर से है। तो Pashupati Paras को नीतीश कुमार के यहां से भी कोई रियायत नहीं मिली, कोई मदद नहीं मिली। और देखिए इंडिया ब्लॉक, बिहार में इंडिया ब्लॉक में सबसे बड़ी पार्टी आरजेडी, तेजस्वी यादव का सॉफ्ट कॉर्नर भी चिराग पासवान के साथ कायम है। चिराग पासवान भी कभी तेजस्वी यादव के प्रति आक्रामक नहीं होते। तो दोनों ओर से हम ये नहीं कहते कि राजनीतिक संधि है, लेकिन यह भी नहीं कह सकते कि दोनों में घनघोर दुश्मनी है। मतलब चिराग पासवान और तेजस्वी यादव में चुनाव लड़ना, आमने सामने लड़ना। तो जब Pashupati Paras एनडीए में किनारे किए गए, Pashupati Paras ने केंद्रीय मंत्रिपरिषद से इस्तीफा दिया, ये कहा कि नेता राजनेता राजनीतिज्ञ साधु नहीं होते हैं, उन्हें चुनाव लड़ना ही होता है। तो यह माना जाने लगा कि वे इंडिया ब्लॉक की ओर जा सकते हैं। लेकिन आरजेडी ने भी Pashupati Paras के स्वागत के लिए कोई दरवाजा नहीं खोला और इस बात की इजाजत अभी तक नहीं दी है कि वे Hajipur में चिराग पासवान के खिलाफ चुनाव लड़ ले। बीच में ऐसी बातें हुई कि वे साझा उम्मीदवार हो सकते हैं, मतलब वे अपनी पार्टी से लड़ें और आरजेडी कोई उम्मीदवार न दे, लेकिन इस पर भी बात बनती हुई नहीं दिख रही है। प्रिंस राज जो समस्तीपुर के सांसद हैं, Pashupati Paras के भतीजे हैं, चिराग पासवान के चचेरे भाई हैं, जिनका भविष्य भी अधर में लटक चुका है, वे भी परेशानी में तो हैं ही। तो देखिए, Pashupati Paras केंद्रीय मंत्रिपरिषद में इस्तीफा देने के बाद, केंद्रीय मंत्रिपरिषद से इस्तीफा देने के बाद पटना आए। पटना में राजनीतिक संभावनाओं की जमीन तलाश रहे थे। संभावनाओं की जमीन में कुछ दिखा नहीं, इसके बाद वे दिल्ली चले गए। कहा यह जा रहा है कि दिल्ली में परिवार की ओर से भी दबाव है कि जब यहां तक हम पहुंच ही गए हैं, जहां से निकलने का रास्ता नहीं दिख रहा है, तो स्थितियों को, परिस्थितियों को और न बिगाड़ा जाए। चिराग पासवान के खिलाफ चुनाव लड़ने की स्थिति में संभावनाएं क्या हैं, इसका भी आकलन किया गया कि जब अकेले लड़ेंगे तेजस्वी यादव भी उम्मीदवार दे देंगे। तेजस्वी यादव के बारे में कहा जा रहा है कि, और तेजस्वी यादव ने दावा नहीं किया है, अनिल कुमार साधु जो रामविलास पासवान की पहली पत्नी के दामाद हैं, रामविलास पासवान के भी दामाद हुए, वे अपनी पत्नी को चुनाव लड़ाना चाहते हैं। अनिल कुमार साधु चिराग पासवान के खिलाफ, मतलब भाई बहन में लड़ाई होगी। तो जब ऐसी स्थिति है तो Pashupati Paras के लिए संभावनाएं क्या बनेगी? तो परिवार में इस बात पर चर्चा हो रही है, मैं कह रहा हूं अभी चर्चा हो रही है कि चुनाव न लड़ा जाए। बीजेपी के नेताओं ने भी समझाने की कोशिश की है। जब Pashupati Paras पटना छोड़कर दिल्ली गए तो परिवार के भीतर बातचीत चल रही है। बीजेपी के नेताओं ने समझाया है कि देखिए, धैर्य खोने की जरूरत नहीं है, अभी कुछ भी नहीं हो सकता है, लेकिन यदि आप शांत रहे, स्थिर रहे, प्रतीक्षा किया तो आपको परिणाम मिल सकता है। तो Pashupati Paras इस निर्णय की ओर बढ़ते दिख रहे हैं। वैसे भी उन्होंने देखा कि हमारे साथ जो सांसद थे वे हमारे साथ रह नहीं गए। सूरजभान सिंह बीजेपी से अपने परिवार के किसी सदस्य के लिए टिकट की आस लगा बैठे थे, नवादा में बात बनी नहीं, विवेक ठाकुर को टिकट मिल गया। तो बीना देवी और महबूब अली का असर, अब इनका निर्णय तो चिराग पासवान को ही करना है, क्योंकि दोनों उनके दरवाजे पर पहुंचे हुए हैं। यह चिराग पासवान तय करेंगे कि जब ये दोनों छोड़कर चले गए थे तो संघर्ष में जो साथ रहे उन्हें टिकट देंगे या फिर इन पर ही कृपा बरसा देंगे। संदेशा क्या जाएगा क्या नहीं जाएगा, इस बात का अनुमान भी चिराग पासवान को होगा। लेकिन यदि Pashupati Paras चिराग पासवान के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ने का फैसला, आखिरी फैसला कर लेते हैं। देखिए, मैं फिर कह रहा हूं, अभी संभावना है, राजनीति में संभावनाओं को ही पढ़ा जाता है और उसे ही विश्लेषित किया जाता है। तो यदि चिराग पासवान के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ते हैं Pashupati Paras, तो इसका असर यह भी निकलेगा। देखिए, अभी चिराग पासवान ने समस्तीपुर में किसे टिकट देंगे? चिराग पासवान के हिस्से कौन कौन सी सीट आई? Hajipur, जमुई, समस्तीपुर, वैशाली, खगड़िया। तो Hajipur में वे स्वयं हैं। जमुई के लिए उन्होंने अपने बहनोई अरुण भारती का टिकट फाइनल कर दिया है, 28 तारीख को नामांकन है। लेकिन अभी समस्तीपुर, वैशाली और खगड़िया के लिए उम्मीदवार चयनित नहीं हुए हैं। खगड़िया में किसी कुशवाहा उम्मीदवार की चर्चा भी हो रही थी, लेकिन कहा यह जा रहा है कि बीजेपी ने समझाया है, जेडीयू ने भी बताया है कि कुशवाहा 4 उम्मीदवार बन गए हैं बिहार में। जेडीयू ने 3 दिए, वाल्मीकि नगर से सुनील कुशवाहा को, पूर्णिया से संतोष कुशवाहा को और सिवान से रमेश सिंह कुशवाहा की पत्नी विजय लक्ष्मी देवी कुशवाहा को। तो चार, और उधर काराकाट से उपेंद्र कुशवाहा। तो काराकाट, पूर्णिया, वाल्मीकि नगर और सिवान, इसके बाद पांचवी सीट कुशवाहा को देने की जरूरत खगड़िया में नहीं है। तो खगड़िया में क्या प्रयोग करेंगे? महबूब अली कैसर पर फिर से दांव लगा देंगे या कोई और पिछड़ा अति पिछड़ा उम्मीदवार होगा, यह देखने की बात होगी। समस्तीपुर के बारे में भी चर्चा है कि देखिए, पहले यह कहा जा रहा था कि संजय पासवान ही उम्मीदवार होंगे, लेकिन चिराग पासवान दलित राजनीति में सिर्फ पासवानों का नेता नहीं बने रहना चाहते हैं, वे महादलित को भी साथ जोड़ना चाहते हैं। तो यदि महादलित को साथ जोड़ने के फैसले पर पहुंचते हैं तो समस्तीपुर में किसी महादलित को टिकट दिया जाएगा क्या? यह जब घोषणा होगी तो मालूम होगा। चिराग पासवान ने पटना आते ही कहा था कि थोड़ा सा वक्त लगेगा, होली के तुरंत बाद हम उम्मीदवारों का ऐलान कर देंगे। आपको पता ही है कि जेडीयू ने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है, बीजेपी ने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है, अब घोषणा शेष सिर्फ एलजेपी की ओर से है। तो अगले 2-3 दिनों में यह मालूम हो जाएगा कि Pashupati Paras किस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं और चिराग पासवान किसे किसे टिकट देते हैं, वह भी आपको हम बताएंगे। आप देखते रहिए Livecities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।